bismillahhirrahmannirraheem. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Hyderabadi chicken dum biryani, world famous Hyderabadi chicken dum biryani. मज़ेदार Dum biryani बनाने के लिए तीन बातों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि राइस को कितना कुक करना है, ऑनियन को कैसे फ्राई करना है और स्पाइसेस किस हिसाब से ऐड करना है। ये मैंने 1.5 kg chicken ले लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया है। chicken में कट्स भी लगा लिए हैं बिल्कुल इस तरह से। 2 teaspoon red chilli powder add करेंगे, हाफ़ टी स्पून से कम गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। अगर आप 2 kg chicken ले तो हाफ़ टी स्पून ऐड कर दें। 2 teaspoon ginger garlic paste add करेंगे, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। अभी हम मसालों को chicken के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये फर्स्ट स्टेप है chicken मैरिनेशन का। पीसेस को अच्छे से रब करते हुए हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पाउडर ऐड करने से biryani में अच्छे से ब्राउन कलर भी आता है। ये cooking पॉट ले लेंगे। ऑनियन फ्राई करने के लिए 500 ml oil लेंगे। ऑयल ज़्यादा लेने से ऑनियन अच्छे से फ्राई हो जाते हैं, इसलिए ज़्यादा लिया है। ये खड़े गरम मसाले लेंगे। हाफ़ टी स्पून शाही ज़ीरा, 4 अदद इलायची, 4 अदद लौंग, 2 दालचीनी के टुकड़े। ऑनियन को अच्छे से कट कर लिया है, ना ही थिन कट किया है ना ही बहुत ज़्यादा मोटा कट किया है। एक प्याज में आपको 4 पीसेस करने हैं। इस तरह से आपको ऑनियन कट करना है, बहुत ज़्यादा लंबा लंबा नहीं कट करना है। प्याज में थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है ताकि फीकी ना रहे। ऑनियन का वाटर रिलीज़ होने तक, सॉफ्ट होने तक ऑनियन को हाई फ्लेम पर फ्राई करें। प्याज जब अपना कलर चेंज करना शुरू कर दे, किनारे सुनहरे गोल्डन कलर के हो जाएं तो फ्लेम मीडियम कर दें। यहाँ पर 1.5 kg rice और 1.5 kg chicken के लिए हाफ़ kg onion ली है और हाफ़ kg yogurt भी लेंगे। ये biryani के लिए बेहतरीन मसाला बन जाएगा। माशाल्लाह से अभी ऑनियन सारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। ये डिश आउट करने के बाद भी थोड़ी सी कलर चेंज करेगी, इसलिए कि इसमें गर्म ऑयल होता है। देखिए एकदम कुरकुरी खुली खुली ऑनियन फ्राई हुई है। जब मैंने ऑयल में से निकाला था तब ये सुनहरे रंग की गोल्डन कलर की थी, अब ये थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी है। biryani के लिए बिल्कुल इसी तरह का कलर चाहिए तो biryani भी अच्छे से ब्राउन कलर में बनेगी। अब हम इस ऑनियन को थोड़ा सा ग्राइंड कर लेते हैं दरदरा सा इस तरह से। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता और मिंट लीव्स ऐड करेंगे, पुदीना।
1 कप धनिया पत्ता ऐड किया है और हाफ कप पुदीना ऐड किया है। इसे भी थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। अभी हम chicken का सेकंड मैरिनेशन कर लेंगे ऑनियन के पेस्ट और दही के साथ। ये मैंने हाफ kg yogurt लिया है। 1.5 kg chicken में हाफ kg yogurt लेंगे, इससे बेहतरीन मसाला बनेगा। अभी हम दही और ऑनियन को chicken के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको 30 मिनट्स के लिए साइड में रख देंगे कवर कर कर। तब तक हम राइस कुक कर लेते हैं। क्वार्टर टीस्पून शाही ज़ीरा, 3 अदद इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 3 लौंग, थोड़ा सा पत्थर का फूल लिया है। 3 से 4 लीटर वाटर लेंगे, इसमें इसको मसालों को ऐड करेंगे। 4 हरी मिर्च ली हैं, इसको उबलने के लिए रख देते हैं। जो chicken मैरिनेशन के लिए रखा था उसको ऑनियन के ऑयल में ऐड करेंगे और इसमें से मैंने ऑयल निकाल लिया है। सिर्फ 100 ml oil रखेंगे, इसलिए कि बाद में हम 2 टेबलस्पून घी भी ऐड करेंगे। ऑनियन में भी ऑयल होता है। chicken में 4 अदद हरी मिर्च ऐड करेंगे। अभी पानी में उबाल आ चुका है, इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा मिंट लीव्स ऐड करेंगे। 2 टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। देखिए राइस अच्छे से भीग कर सफ़ेद हो चुका है, बिल्कुल वाइट हो चुका है। राइस को तकरीबन 40 मिनट्स के लिए भिगाएंगे। अभी पहली बार राइस को हम 30% कुक करेंगे। जो 30% कुक राइस होगा उसको स्टेनर में ले लेंगे। माशाल्लाह से अभी राइस 30% कुक हो चुका है, इसको स्टेनर में लेंगे। हम इस राइस में से 25% राइस निकाल लेंगे और आगे राइस को 75% कुक करेंगे। 30% कुक्ड राइस को हम chicken के ऊपर फर्स्ट लेयर लगा देंगे, इसलिए कि जब chicken का वाटर रिलीज़ हो तो राइस ज़्यादा नरम नहीं होगा, इसलिए 30% कुक किया हुआ लेंगे। और दूसरी लेयर 75% कुक्ड राइस की है, इसको सेकंड लेयर लगा देंगे। इस तरह करने से नीचे और ऊपर का राइस एक जैसा बनेगा, खुला खुला, नीचे का राइस नर्म नहीं होगा। biryani को और ख़ूबसूरत बनाने के लिए थोड़ा सा येलो कलर और थोड़ा सा ऑरेंज कलर ले लेंगे। हाफ कप दूध ऐड करेंगे। दूध ऐड करने से biryani में बहुत अच्छा जायका आता है। अभी हम biryani को दम दे देंगे। तकरीबन biryani को पहले 5 मिनट्स हाई फ्लेम पर दम देंगे, 25 मिनट्स लो फ्लेम पर दम देंगे। माशाल्लाह से अभी हमारी biryani अच्छे से दम हो चुकी है। आप देख सकते हैं राइस कितने अच्छे से कुक हुआ है, एकदम खिला खिला।
अभी हम इस पर 2 टेबलस्पून घी ऐड करेंगे। घी हमेशा biryani को दम देने के बाद ऐड करें। फ्राई की हुई ऑनियन, धनिया पत्ता, मिंट लीव्स से biryani को गार्निश करेंगे। मैं अभी आपको राइस को नीचे से निकाल कर बताती हूँ कि कितना अच्छे से बना है। ऊपर वाला राइस और नीचे वाला राइस बिल्कुल एक जैसा बना है, आप देख सकते हैं मसाले के साथ बिल्कुल खिला खिला राइस बना है, नर्म बिल्कुल भी नहीं हुआ है, ना ही गला है। एक बात का ध्यान रखें कि biryani जब हमेशा दम होती है तो दम होते ही सर्व ना करें, डिश आउट ना करें। तकरीबन 1 घंटे तक पॉट में ही रहने दें, इसके बाद सर्व करें। इससे आपकी biryani और भी जायक़ेदार बनेगी, टेस्ट में और भी इजाफ़ा होगा। इस बेहतरीन चिकन dum biryani के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching my video. जज़ाकल्लाहु खैर।